असलाम अलेकुम तो आज की लेक्चर में मैं आपको फिर फॉलू थरो समझाऊंगा एक और दफ़ा और अब जो मैं एक human body पर समझा रहा हूं तो उमीद है कि आपको ज्यादा बहतर तरीके से समझवाएगा करते हैं human body पर भी कोई ऐसे यह जो मैं रिग यूज़ कर रहा हूं इसके लिए इसका नाम है ultimate boni बहुत असानी से आपको मिल जाएगा आप सर्च कर लें google पर वैसे मैं इसका हाथ है कि अपर किसी रिक पर काम कर रहे हैं तो सबसे पहले तो इसको यह तो तवाम चीज़ें इसको एफ रखें यह और नहीं होनी चाहिए इस तरह से सबक्रावाफ कर दें और सिर्फ ने करने ठीक है अब हम क्या करते हैं इस पर क्या समझाए जाए मैं कोई बहुत डिटेल में को बड़ी एनिमशन मेरा आने नहीं जा रहा हूँ मैं एक छोटी मोटी चीजी समझाने कुश्र करता हूँ और वो क्या है कि मैं एक सिंपल सा काम करता हूँ कि इसका हाथ मैंने नीचे किया थोड़ा सा इसकी फिंगर्स को रिलेक्स किल लेते हैं थोड़ा सा ये इस तरह काम करें आगे और रिलेक्स होता है थोड़े से अल्बो हम किल लेते हैं ये मैं जब आपको एक सॉलिड पोस की तरफ आउंगा जब प्रिंसिपल है सॉलिड पोस सॉलिड ड्राइंग तो इसमें मैं और ज्यादा डिटेल में एक रिक को पोस करना सिखाऊंगा इस बग मैं सिर्फ फॉलो थूरू समझा रहा हूं आपको ठीक है तो आप इसको देखें इसको समझें वह ज्य सब्क्राइल है अब अगर हम इसका एनिमिशन चक करें तो ठीक है हात ओपर जा रहा है जो भी देखेगा जिसको भी एनिमिशन के बारे में टरहा नहीं बदा शायद वो देखे गहे कहाँ यार या या निमिशन तो बनानी है इसमें पॉन सा इसा तीर्वाल लिया लेकिन अब देखें, इसको याद रखें किस वक्त क्या movement है, अब जब मैं इसमें follow through add करूँगा, तो फिर इसकी movement क्या होगी, follow through के इलावा मैं कुछ और चीज़ें भी add करूँगा, जो मैं पहले बता चुका हूँ आपको, लेकिन जब इसमें दोबारा सुनेंगे, तो और बेतर वो भी समझ में आईगी, यह हाथ उपर जा रहा है, follow through के बारे मैं मैंने आपको क्या समझाया था, जो आप पहले parent move करता है, फिर child और फिर उसका child, फिर उसका child इस तरह से बारी बारी move करता है, तो यह जो हाथ, यह जो movement बनाई है मैंने, इसमें यह हमारा main parent है, जिसने move किया और 16 तक उपर आया है, यह हमारा child है, अच्छा, यह elbow जो हमारी, वो सिर्फ एक ही direction में move होती है, elbow की जो direction होती है, move होने की, यह हमारी सिर्फ इस direction में, और knee हमारे, जो knee है, elbow वो सिर्फ एक axis पर move करता है, वो आप यहां से किसी और जगा से move नहीं कर सकता है, अगर आपको यह नीचे करना है, तो shoulder को हमाना पड़ता है, ठीक है, तो elbow जो है, वो एक ही direction में move कर दिया, तो लेहाज है, यह तो नीचे आनी सकती है, लेकिन यह जो wrist है हमारी, हम इसको करते हैं, लेकिन की लगा ले, पहले तो हम default position पर की लगा लेते हैं, सब पे, यहां और यहां हमने की लगा दी, जो हम पोज हमने बनाए, अब मैं इसको follow through डालने के लिए, जब यह parent उपर जा रहे, तो child को इस वक्त पीछे रहना चाहिए, ठीक है, तो मैं इसको बीचे की तरफ करता हूँ, ठीक है, और फिर मैं इससे कहता हूँ कि जब तक parent उपर जा रहा है, अपना, मतलब जो shoulder है, उपर जा रहा है, child को follow करना चाहिए, follow मतलब इसकी तरह कि उपर जा रहे है, मतलब है, हाथ जो हमारे, इसको follow करता हूँ आ रहा है, उपर की तरह आता हूँ, उपने ये किया, और उसके बाद मैंने दूसरी चैट के आज़ीज़ बताई थी, कि पहले parent रुकेगा, तो parent हमारे soul way frame पे जाके रुका है, तो child जो हमारे, उसके बाद रुकेगा, ठीक है, तो play करते हैं, इस वक हुआ क्या है, इस वक देखें, पहले इसकी निजबत, जो सबसे पहले मैंना animation मनाई थी, उससे कुछ बेदर नज़र आने रहा, पहले वाली जो एक बहुत robotic move थी, वो मैं move आपको जब तक इस वाले हाथ पर वैसी डाल के दिखा देता हूँ, ताकि आपको समझ में भी आती रहे चीज़ है, यह देखें, दोनों में आप फर्ग देखें भी, थोड़ी सी मैंने सिर्फ इस पही किसको थोड़ा सा follow through डाला है, भी ज़्यादा काम नहीं किस पर, लेकिन फिर भी यह बहुत बेतर नजर आने लगा, और यह वाली मुपन्ट जो बहुत ही ज़्यादा robotic नजर आ रही है हमें, सच्छा दूसरी चीज़ मैंने क्या कही थी, कि भी पहले parent रुकेगा, parent रुका सोला पर, child भी हमारा जो है, वो सोला पर रुक रहा है, तो हमने इसको कह दिया, कि नहीं, तुम्हें रुकना चाहिए, अठारा फ्रेम के बाद हमने इसको का रुके, चला के देखते हैं, देखें, थोड़ा सा और बेतर हुआ, और clear करने के लिए हमें काम करते हैं, तो यहां पर हमें अच्छा एक follow through के साथ, के पहले parent उपर जा रहा है, child उसको follow करते हुए आ रहा है, हाथ हमारा प्लब यह है, और उसके बाद फिर वो सीधा हो रहा है, तो एक तो यह चीज़ हो गई, ठीक है, अब हम क्या करते हैं, जनाब के थोड़ा सा और, आगे हमारे पास और भी जो है, वो childs हैं, तो उनको भी हम ज़रा देखते हैं, जैसे यह fingers हैं इसकी, ठीक है, हम fingers के बेवी जाते हैं, और हम कहते हैं कि मजीद इसको थोड़ा सा follow through add किया जाए, fingers बेवी, ठीक है, तो आते हैं इस पर, जब यह जो इसकी move बनी है, सिर्फ हमने एक अलाई को move किया था, इसको भी एक, इसको मजीद follow करवाते हैं, कलाई हमारे इतनी की थी, fingers और अंदर की तरफ गई, यह भी follow कर रही है, यह देखें हैं, ठीक है, और उसी तरह, जिस तरह हमने कलाई पर काम किया था, इसको भी हम आथी करेंगे, जब तक यह उपर जा रहे, फॉलो करता रहे, और जब यह रुकती है, हमने कलाई जो यह 19 पर रुकी है, तो इसके child तो जो इसके child है, वो तो और भी बाद में रुकने चाहिए, लेकिन फिलहाल हम 19 पर ही रोपते हैं, और देखते हैं क्या फर्ट पड़ा, यह है, लेकिन आप और बेतर, एक बड़ा अच्छा सा एक follow through हमें नजर आने लगा, अभी से हमें, ठीक है, इतना भी काम, मतलब मैं जैसे ऐसे करता जाओंगा, जो लोग animation के बारे में नहीं जानते हैं, उनके लिए तो शायद वो पहली ही move, जब मैंने यह वाली भी बनाईती, CDC, वो भी शायद काफी होगी, यहां यार सही तो हो रही है, लेकिन जैसे ऐसे वो इनमें फर्क देखते जाएंगे, उनको ज़्यादा बेतर अंदाजा होता जाएगा, कि कौन सा हाथ realistically move कर रहा है, और कौन सा जो हो robotic लग रहा है बहुत जादा, ठीक है, अब इसमें एक चीज जो मैंने कहा कि पहले भी मैं आपको बता चुका हूँ जिसके बारे में वो भी हम इसमें आड़ करते हैं, वैसे तो बहुत सारी चीज हैं, जैसे कि timing and spacing इसमें आपको नजर आ रही है, सही है, यह जो move हो रहा है, यह 0 से 16 तक गया, timing और यहां से यहां तक इसने spacing cover किये, तो वो timing और spacing तो मैं बार-बार कहता रहूँगा, समझाता रहूँगा हर दफा कि उसके बिना तो animation होती ही नहीं है, हाँ, इसमें squash and stretch नहीं है, अभी फिलाल कहीं पर, और अब हमने जो इसमें add करनी है, चीज़ वो क्या है, moving hold, ठीक है, जो हमने ball bounce में मैं आपको समझाया था, इसमें भी आपको समझाता हूँ, moving hold हमें किस तरह को चाहिए, देकिन जिस वकिए आकर रुका है ना, यह हमारा shoulder, ठीक है, आखर में आकर हमारी जो settle होगे, जो कलाई है, fingers है, बाद में आ रही है, बल्कल सही है, लेकिन अब हम क्या करते हैं, इसको हम कहते हैं, थोड़ा सा moving hold डालें, कि हाथ हमारा जब रुकता है कहीं पर, तो ठक से एक जगा पर pause नहीं हो जाता, ठीक है, आप जब move करें, कोई भी आपकी movement होगी, हमारा moving hold होता है, ठीक है, जिसको हमने हलका सा movement होती रहेगी, उसी तरह हाथ उपर उठाएगा, तो आप खुद भी उठागे देंगे, हाथ उठाएगे, तो वह हलका सा उपर से पर वापस settle होता है, लेकिन हमें इसको 16 पर थोड़ा सा overshoot करना पड़ेगा, हम इसको 20 पर आकर कहते हैं, यह settle होगा, यहाँ पर हम आकर इसको हलका सा overshoot कर देता है, ठीक है, हलका सा और उपर ले जाते है, तो यहाँ पर आपको दिखने लगा होगा, यह देखें, यह, मैं उसको play करता हूँ, यह, ठीक है, और ज्यादा वेतर हुआ, और realistic लगने लगा, अच्छा, खतम नहीं हुआ है भी, अभी चीज़े और भी आट करने के लिए, तो जब यह चीज़ हमने यहाँ पर डाली है, सेम चीज़ हम जो है, follow through के साथ ही, हम wrist पे भी डालते हैं, कलाई पे भी डालते हैं, क्या है, जब move हुई है कलाई हमारी, तो movement के साथ क्या हुआ, यह आकर अभी हमारी कलाई जो है, जटके से रो जाती है, लेकिन मैं क्या कह रहा हूँ, यहाँ पर आने याद यह सीधी नही यहाँ पर overshoot करेगा, और फिर यह मैं कहता हूँ, 22, 23, 24, 24 पर चाट करता हूँ, बाद में देखेंगे, timing को overshoot किया हमने, यह चीज़, ठीक है, तो हम play करके देखते हैं, यह, तो यहाँ पर हमें, जिस इस तरह हम चीज़ा एड़ करते जा रहे हैं, उचीज हमारी मजीद ब जाते हैं, select करते हैं, इसको भी हम कहते हैं, यह थोड़ा सा यह भी overshoot करें, और यह भी बाद में आकर settle हो, तो यहाँ पर आकर हमने इसको भी overshoot किया, यह बड़ी मजीद की कार्टोनी मूग आपके सामने बननी शुरू हो जाएगी, आप चाहें तो और मजीद डिटेल में जाकर आप अलग अलग भी इसको मजीद बहतर जो है वो एक जब आप बहुत जादा detail में काम करेंगे तो आपको शायद में डिटेल में पी जाकर काम करना पड़े, ठीक है, play करते हैं, ठीक है, देखें, और ज्यादा बहतर, मजीद हमें मजेदार सी एक मूग बढ़ना जा आते लगी, सही तो देखें, दोनों में कितना फरक है, ठीक है, तो यह हमारे पास एक अच्छा आ रहे है, मैं कर वगर आउफ करके देखता हूँ, तो आपको और जादा clear नजर आएगा, यह लेकिन आपको समझा गया होगा, मैं इस बहुत जादा अगर side wide से भी दिखा हू तो तब भी आपको कमा के दिखाता हूँ, यह आपको देख रहे हैं किस तरह से जो move कर रहे है, यह चीज, तो एक मज़ेदार सा move बन रही है, और यह हमारे पास बहुत robotic move है, इसको अगर हम सिर्फ देखें, तो यह हमारे पास बहुत realistic move बन रही है, ठीक है जी, तो यह तो ह अगर हम इसको आफ कर देता हूँ भी फिलाल, बॉडी देखा हूँ, अच्छा जी, तो बॉडी के लिए हमने कहा कि हमने सारे controller select कि यह लगाता हूँ इसको कहता हूँ, और जनाब यह जो है, मैं इसको कहता हूँ कि यह नीचे आ जाए, ठीक है, तो अगर हम इसको play कर के दे देखें अभी क्या हो रहाएगे, ठीक है, right person देखें पूरा, तो यह character जो हो नीचे जुक रहा है, ठीक है, तो लेकिन इसमें कोई follow through नहीं है, अगर आप देखें, यह पूरी body की यहां से एक साथ नीचे आती है, हाथ सर भी उसका साथ नीचे जा रहा है, chest साथ जा रहा है नीचे pelvis जो है, hip है, यह साथ नीचे आ रहा है, तो पूरी body एक साथ अभी नीचे आ रही, कोई किसी किसम का, कोई इसमें follow through नहीं है, ठीक है, तो अब हम इसमें follow through अट करते हैं, जिस तरह से हमने pendulum में अट किया तो follow through, उसी तरह से करते हैं, ठीक है, सबसे पहले जो है, इस यह select करता हूँ, इसको मैं मजीद दो frame आगे कर देता हूँ, ठीक है, और उसके बाद head जो है, उसको मैं पकड़के मजीद दो frame आगे कर देता हूँ, ठीक है, और उसके बाद फिर मैं क्या करता हूँ, कि जनाब, एक follow through मजीद बहतर दिखाने के लिए थोड़ा सा यहां पर, पहली जो किया हमने chest को slack किया, यह भी पीछे ही रहेगा, head को slack किया, यहां पर हमने head को थोड़ा सा पीछे रहे, follow कर रहा है, यह आपको नदर आ रही है, यह चीज आई, और play करते हैं, ठीक है, अब already मेरे खाल में follow through इसमें नदर आने लगा होगा, हम थोड़ा थोड़ा सा इसमें, जो है वो, पीच बीच में भी हम इसमे, follow through कहीं कहीं पर, add करते हैं, सही, तो अब आपको एक body जो है, थोड़ी सी बहतर move होती ही, follow through के साथ move होती ही, कि यह जब इसमें नीचे आया, उसमें हमारी बॉड़ी है, वो, यह पैलवेस के हमारा main parent है, और इसके बाद इसके जितने child हैं, उन्होंने उसके बाद उसको follow करना शुरू किया, ठीक है, और बड़ा अच्छा हमारे पास फिर एक move बनी, ठीक है, तो जितना महमत लबस में चीज़ है भी बहुत जारी गुंजाईश है खेलने की, लेकिन फिलाल आपको काफी है तक इसमें समझाया होगा, कि अब क्या इसमें body किस तरह से move हो रही है, इसकी follow through add करने से कितना फर्क पड़ा है, और इसके बाद अगर यहां पर मैं क हम यहां पर पैल्विस को कहते हैं कि थोड़ा सा इसको ओवर्शूट कर जाए हलका सा इस तरह से और फिर वो सेटल हो जाए, ठीक है तो पैल्विस में भी हमार पास हलका सा एक जो moving hold आने का तरुका है, वो सेटल हुआ है, अगर हम इसको एक काम करें कि वापस ले जाते हैं इसके बाद कि जनाब अब यह जो है, यह इसके बाद सेटल हुआ, तो वापस आने के लिए हम क्या करेंगे, हम इसको कहेंगे ठीक है यहां तक आया है, तो वापस आते हैं हम तरस पे हमने आकर इसको कहा कि यह वापस चला जाए, ठीक है, तो यह अब नीचे आया, नीचे आने के बाद वापस चलाएगा लेकिन वापस जो गया है यह भी मुवीं होल्ड के साथ नहीं गया तो हम इसमें फॉलो थूरू जो है वो एड़ करेंगे उसी तरह से किस तरह कि भई हमने इसके जो की कंट्रोलर्स हैं इनको हमने का कि यह दो दो फ्रेम के गैप से जो है उठ्टा शुरू हो जाए ठीक है और फिर हमने बीच में जैसे कि मैंने इस पर नीचा आते भी किया था वही अब हम इसको उपर जाते भी करेंगे कि यह पॉडी जो है यह अपने पैल्विस को अपने प ठीक है यह देखें यह और फिर यह वापस सैटल होती है ठीक आपको समझ आया होगा कुछ मैंने कोशिश तो की है और उमीद है कि बहुत अद तक आपको चीजे इसमें बहुत क्लियर होई होगी कि जब बॉडी पे फॉलू थू आता है तो उस पे क्या इंपेक्ट आता है क इरेक्टर पर किस तरह से मूव करता है और एक रोबोटिक मूव और एक रियलिस्टिक मूव में फर्क समझ माया होगा उमीद है मैं कुछ समझा सका हूं और इंशाला आप इस पे काम करें कोशिश करें तो केलते रहें इस से और जिस हब तक प्रैक्टिस करते रहेंगे ची निया के प्रिंसिपल समझाओंगा शाला ताला तो एक्स वीडियो में मिलता है जबता कि रहें अला आफिस थैंक यू